Friends, अपने एक वीउवर ने request किया कि Hammer of Thar Medicine के उपर एक वीडिo बनाई जाए तो Friends, Please, वीडियो को last तक देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में हम Hammer of Thar की सच्चाई को समझेंगे और फ्रेंट्स अगर आप चाहते हैं कि हेल्थ और फिटनेस रिलेटर वीडियो आप तक आसानी से पहुँचे तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा हलो एवरिवन मैं डॉक्टर फारुक वैदुल्ला आप सभी का आपके अपने चैनल पर सवागत है जहां बाते होती हैं हेल्थ और फिटनेस की हैमर आफ थार मेडिसिन मेल की सारी सेक्स समस्याओं को सही कर देता है ऐसा दावा किया जाता है यानि यह पेनिस की साइज को भी बढ़ा देता है स्टैमिना को भी बढ़ा देता है टाइमिंग को भी बढ़ा देता है कहने का मतलब यह है कि जो भी इसे लेगा उसकी सारी से की समस्याएं खत्म हो जाएंगी तो सबसे पहली चीज जो मैं आपको बताना चाहूंगा वो यह कि जिस तरीके से किसी ने सफेध हाथी यानि वाइट एलिफेंट को नहीं देखा है वैसे ही ओरीजिनल मेडिसीन यानि कि ओरीजिनल हैमर आफ थार किसी को नहीं मिला है यानि म लिए मैंने अपने थमनेल पे कैप्टल सी लिखा हुआ है कमपनिया पेशेंट को मरीज को जरूरत मंद लोगों को बेवकूफ समझती है और एडविटिजमेंट के माध्यम से उनके दिमाग में ऐसी बाट डाली जाती है कि यह मेडिसिन ले ली जाएगी तो उनकी सेक्स की सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी मैं आपको बता दू कि इंडिया में जितनी भी इंडियन कमपनीज हैमर आफ थार के नाम से सेक्स की मेडिसिन लाउंच किये हुए हैं उसमें सिर्फ तीन चीज़े पाई जाती है अश्वगंधा शिलाजीत और सफेद मूसली तो अगर आपको हैमर आफ थार खरीदना ही है तो आप औरिजिनल और फेक में फसने से अच्छा है कि शिलाजीत अश्वगंधा और सफेद मूसली मार्केट से जाके खरीद लें हैमर आफ थार जब आप खरीदेंगे तो एक तो आपको डूप्लिकेट मिलेगा औरिजिनल मिलने की को दूप्लिकेट ही सही धाई हजार तीन हजार पांच हजार अलग अलग रेट है यार पांच सौ रुपए में पंदरा से बीस दिन की मिडिसिन आपकी हो जाएगी इन तीनों जड़ी को जब आप खरीदेंगे तो मेरी अपनी एडवाइज है फ्रेंड जिस चीज़ को लेकर मार्केट में इतना डाउट है कि ये औरिजिनल है या डूपलिकेट है उसे खरीदने की जरूरत ही क्या है अब कुछ लोग ये कहेंगे कि मैंने हैमर आफ थार इस्तमाल किया था मुझे बहुत जादा असर था इसका बहुत जादा अच्छा महसूस हुआ सेक्स लाइफ उन हो रहा है तो आप डारेक्ट जड़ी परचेज कर लीजिए ये मेरी एडवाइज है तो अब कुछ लोग ये कहेंगे कि कमपनियों ने चुपके से कुछ उसमें डाला हुआ है अलग से कोई मॉलिक्यूल कोई जड़ी डाली हुई है तो यार अगर कोई कमपनी चुपके से क कोई मॉलिक्यूल या कोई जड़ी डाली हुई है जो गॉर्मेंट से छिपाई जा रही है तो कंफर्म हो गया कि उसे इसी लिए छिपाया जा रहा है क्योंकि वो आपके सेहत के लिए हानिकारक है क्योंकि अगर ये इफेक्टिव भी हो वो मॉलिक्यूल जो छिपा के डाला लेती और चोड़े से पूरी जिन्दगी पैसा कमा रही होती क्योंकि यह जितनी advertisement हो रहे हैं हैमर आफ थार के नाम पे वो सिर्फ पैसा कमाने पैसा बनाने का धंदा है तो आप सारे लोगों से request है कि आप हैमर आफ थार का इस्तेमाल ना करें और अगर इस्तेमाल ही करना है तो डारेक्ट उस जड़ी को ही यूज कर लिए जो हैमर आफ थार में पड़ी हुई है अश्वगंदा शिलाजीत सफेद मूसली मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाएगा लिंक भी दिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो इस उमीद के साथ आप से विदा लेता होंगी मेरी बात हैं आपको समझ में आई होंगी अगर आपको लगता हूँ मैं मेरे वीडियो आपके लिए आपका फ्रन्स के लिए इस सोसाइटी के लिए थोड़े से भी फायदे बंदे तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना ना बूले थैंक्स अलोट